AstroMitra Shashi Ranjan में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग वृषभ राशि मई 2024 कैसा रहेगा, इसी की आज हम लोग चर्चा करेंगे। आपकी यह जन्म राशि आपके चंद्र राशि पर आधारित है। मई के महीने में सबसे बड़ा परिवर्तन ग्रह का, गुरु का ग्रह, गुरु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। गुरु मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में आप ही की राशि से गोचर करने जा रहे हैं एक मई 2024 को, और पूरे एक साल रहेंगे। 14 मई 2025 तक आप ही की राशि में रहेंगे, इसलिए आप सबसे भाग्यशाली राशि हैं और गुरु आपको बहुत कुछ देने जा रहे हैं। सबसे पहले अगर स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपके लगन से देखा जाता है, प्रथम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी शुक्र आपके द्वादश भाव से गोचर कर रहे हैं और द्वादश भाव अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन शुक्र द्वादश भाव में अच्छे फल देते हैं तो स्वास्थ्य तो अच्छा रहेगा। 19 मई को शुक्र का राशि परिवर्तन हो जा रहा है, फिर वो लगन में आ जाएँगे, अपनी राशि में आ जाएँगे, तब आपका स्वास्थ्य और बेटर रहेगा। लेकिन 19 मई से पहले आपके स्वास्थ्य में भी कोई खास परेशानी नहीं होने जा रही है, थोड़ी बहुत सीजनल हो सकती है, अन्यथा आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अगर संतान की बात करें तो संतान आपके पंचम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी बुध आपके एकादश भाव से गोचर कर रहे हैं और 11 मई को वो एकादश भाव से निकलकर द्वादश भाव से गोचर करेंगे। तो ग्यारह मई से पहले बुध की सातवीं दृष्टि पड़ रही है आपके संतान पर और केतु बैठे हुए हैं, तो आपका संतान के प्रति कोई परेशानी नहीं होने जा रही है। माने संतान को लेकर आप अस्वस्थ रहेंगे, उनकी पढ़ाई, उनके कैरियर, उनके स्वास्थ्य को लेकर। लेकिन जब 11 मई को के बाद जब बुध द्वादश भाव में जाएँगे तब थोड़ी बहुत चिंता आपको हो सकती है। जो विद्यार्थी वर्ग हैं, जो शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, उनके लिए भी 11 मई तक का समय बहुत अच्छा है। उनके पढ़ाई में मन लगेगी, कोई प्रतियोगिता परीक्षा है तो उसमें सफलता मिलेगी, या कहीं पर आप अपने मन चाहा एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो हो सकता है। लेकिन 11 मई के बाद थोड़ी सी आपको शिक्षा में प्रॉब्लम आएगी। प्रेम प्यार की बात करें तो प्रेम प्यार भी पंचम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी बुध ग्यारह मई तक तो आपके लिए अच्छा है, लेकिन ग्यारह मई तक आप जिससे प्रेम करते हैं वो आपसे बहुत अच्छा रिलेशन रखेंगे, लेकिन आप ही थोड़ा सा उनसे कटु वचन या कहिए कि थोड़ा सा आप गलतफहमी के शिकार हो सकते हैं। लेकिन 11 मई के बाद जब शुक्र और बुध एक साथ हो जाएंगे और शुक्र आ जाएंगे 19 मई को अपने लगन में, तब प्रेम प्यार के लिए भी अच्छा रहेगा और अच्छा चलेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन आपके सप्तम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी मंगल पूरे महीने एकादश भाव से गोचर कर रहे हैं और वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा है, लेकिन मंगल और राहु का जो कंजक्शन है वो अंगारक दोष बना रहे हैं, तो थोड़ी सी थोड़ी थोड़ी बातों पर तू तू मैं हो सकता है या क्रोध आ सकता है या वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। वैसे आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहे। भाग्य की बात करें तो भाग्य आपके नवम भाव से देखा जाता है। नवम भाव के स्वामी शनिदेव अपने ही मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि से केंद्र में गोचर कर रहे हैं और शश नामक राजयोग बना रहे हैं, तो भाग्य का तो पूरा साथ आपको मिलने जा रहा है। पिता का भी आपको आशीर्वाद मिलेगा, धार्मिक यात्राएं हो सकती हैं, धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, मतलब भाग्य का पूरा साथ आपको मिलने जा रहा है। अगर कैरियर की बात करें तो कैरियर भी दसम भाव से देखा जाता है और दसम भाव के स्वामी शनि अपने ही मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि से गोचर कर रहे हैं, तो करियर के लिए तो बहुत ही अच्छा समय है। जो बेरोजगार है उनकी नौकरी मिल सकती है, जिन जो नौकरी कर रहे हैं उनका प्रमोशन हो सकता है, इंक्रीमेंट हो सकता है और मनचाहा अगर पोस्टिंग चाहते हैं तो मनचाहा पोस्टिंग हो सकती है। वर्क प्लेस पर आपकी जय जयकार होगी, आपकी काफ़ी आपका बॉस आपसे काफ़ी खुश रहेंगे। अगर लाभ और इच्छा की बात करें तो एकादश भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी गुरु केंद्र में ही हैं और गुरु केंद्र में है तो लाभ होगा, क्योंकि भाग्य का साथ तो मिल रहा है तो लाभ होगा। और कोई इच्छा बहुत दिन से है तो उसकी भी पूर्ति होगी, क्योंकि गुरु की नौवीं दृष्टि भाग्य पर भी पड़ रही है, वैवाहिक जीवन पर भी पड़ रही है, संतान पर भी पड़ रही है, तो गुरु आपको बहुत कुछ देने जा रहे हैं आपके मई के महीना में।
अगर धन की बात करें तो धन आपके द्वितीय भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी बुध एकादश भाव से गोचर कर रहे हैं तो ग्यारह मई तक तो धन आपके आएँगे। जितना आप सोचे नहीं है उससे ज़्यादा आएँगे, लेकिन ग्यारह महीने के बाद जब बुध द्वादश भाव में चले जाएँगे, तब थोड़ा धन का फ्लो कम हो जाएगा। लेकिन लाभ होगा, इच्छा की पूर्ति होगी, भाग्य का पूरा साथ मिल रहा है, शनि भी मेहरबान है, गुरु भी आप पर मेहरबान है तो आपको लाभ होगा। और उन्नीस मई के बाद जब शुक्र आपके राशि के स्वामी शुक्र लगन में आ जाएँगे, तब और भी सोने पर सुहागा होगा। माता का सुख और भूमि वाहन की बात करें तो वो चतुर्थ भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी सूर्य उच्च के हैं। द्वादश भाव में हैं, लेकिन उच्च के हैं। तो माता का स्वास्थ्य तो उत्तम रहेगा और भूमि वाहन अगर लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। तो जो भी थोड़ी बहुत परेशानी है उसे निजात पाने के लिए आप माता रानी की पूजा करिए, हनुमान चालीसा का डेली पाठ करें और उगते हुए सूरज को जल दें, जिससे जो भी थोड़ी बहुत परेशानी है उसमें कमी देखने को मिलेगी। कृपया आप लोगों से अनुरोध है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जो भी आगे वीडियो बने उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित ले सकें। इसी के साथ मैं अपने वक्तव्य पर विराम लगाता हूँ। धन्यवाद।